नमस्कार, कक्षा दस, एक्सरसाइज सात पॉइंट एक, प्रश्न नंबर पाँच हम करने जा रहे हैं। इस प्रश्न में हमें इस प्रकार से एक ज्यामिति का निर्देशांक दिए हैं और हमें जो प्रश्न दिया गया वह है, वह इस प्रकार से है। किसी कक्षा में चार मित्र बिंदुओं ए, बी, सी और डी पर बैठे हैं। मान लीजिए यह एक कक्षा है और इसमें चार मित्र हैं, एक ए बिंदु पर बैठा है, दूसरा बी पर, तीसरा सी पर और चौथा डी बिंदु पर बैठा है। चंपा और चमेली कक्षा के अंदर आती हैं और कुछ मिनट तक देखने के बाद चंपा चमेली से पूछती है, क्या तुम नहीं सोचती कि ए बी सी डी एक वर्ग है? चंपा कहती है कि क्या ए बी सी डी एक वर्ग है? चंपा को ऐसा लगता है। चमेली इससे सहमत नहीं है, लेकिन चमेली को लगता है कि यह एक वर्ग नहीं है। दूरी सूत्र का प्रयोग करके बताइए कि इनमें से कौन सही है, क्या चंपा सही है या चमेली सही है। इसे हम दूरी सूत्र के अनुसार देखेंगे। तो बच्चों देखिए, सबसे पहले बिंदु ए, इसके निर्देशांक देखिए, एक्स एक्सिस पर यह तीन गया है और वाई एक्सिस पर चार, इसका मतलब इसके निर्देशांक हो जाएंगे तीन कॉमा चार। इसी प्रकार से बी बिंदु, यह एक्स अक्ष पर गया है देखिए छः तक और वाई अक्ष पर गया है सात तक। ठीक है बच्चों, इसलिए इसके निर्देशांक क्या होंगे, छः कॉमा सात। सी बिंदु एक्स अक्ष पर गया है नौ तक और वाई अक्ष पर गया है चार तक, इसके निर्देशांक हो जाएंगे नौ कॉमा चार। इसी प्रकार से डी बिंदु एक्स अक्ष पर गया है छः तक और वाई अक्ष पर गया है एक तक, इसलिए इसके निर्देशांक हो जाएंगे छः कोमा एक। तो ये चार बिंदुओं के निर्देशांक आ गए हैं। हमने अब दूरी सूत्र का प्रयोग करना है और बताना है कि क्या यह वर्ग है या नहीं है, यानी अगर वर्ग है तो चंपा सही थी और अगर वर्ग नहीं है तो चमेली सही थी। तो बच्चों कैसे करेंगे, सबसे पहले हम दूरी सूत्र का प्रयोग करेंगे। इसे हम रख लेते हैं थोड़ा साइड पर। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से। तो ये देखिए बच्चों, सबसे पहले दूरी सूत्र के अनुसार दूरी का जो सूत्र है वह है under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले हम ए और बी की दूरी निकालेंगे।
सूत्र लगा दीजिए, X two minus X one, छः माइनस तीन का whole square plus Y two minus Y one, सात माइनस चार का होल स्क्वायर। ठीक है बच्चों, थोड़ा सा मैं जूम कर रहा हूं ताकि आपको साफ दिखाई दे। बराबर रूट छः में से तीन निकाला तीन, तीन का स्क्वायर होता है नौ, सात में से चार निकाला तीन, तीन का स्क्वायर होता है नौ। अब नौ प्लस नौ हो गया अठारह, अठारह का मतलब होता है दो तिया छः तिया अठारह, इनमें से ये तीन बाहर आ गया रूट के, अंदर बच गया रूट दो। ठीक है बच्चों, अब हम आगे देखते हैं बीसी। आइए अब हम बीसी निकालते हैं। रूट बी और सी के लिए रूट देखिए, X two minus X one, नौ में से छः माइनस कर देंगे, नौ माइनस छः का होल स्क्वायर प्लस चार माइनस सात का होल स्क्वायर बराबर रूट नौ माइनस छः होता है तीन, तीन का स्क्वायर होता है नौ, प्लस सात, चार माइनस सात, प्लस माइनस माइनस सात में से चार गए तीन, माइनस सात माइनस तीन, माइनस तीन का स्क्वायर माइनस का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर नौ, तो ये भी आ जाएगा नौ, यानी ये आ गया रूट अठारह। यदि आप चाहें तो इसको भी यहीं छोड़ दें, क्योंकि हमने बराबर ही दिखाना है, तो रूट अठारह पे ही इसको भी छोड़ दें, ऊपर वाले को भी रूट अठारह पे ही, हम इसको भी रूट अठारह पे ही छोड़ देंगे। ठीक है बच्चों, इसके बाद हम तीसरी भुजा निकालते हैं सी डी। रूट नौ माइनस छः का square plus Y two minus Y one, चार माइनस एक का स्क्वायर, ये किसके बराबर होगा देखिए, नौ में से छः निकाला तीन, तीन का स्क्वायर होता है बच्चों नौ। इसी प्रकार से चार माइनस एक होता है तीन और तीन का स्क्वायर होगा नौ। इस प्रकार से ये भी आ गया है रूट अठारह, इसीलिए हम इसे आगे हल नहीं कर रहे। इसी प्रकार अब हम निकालेंगे चौथी भुजा जो है ए डी।
इसे भी किसी अलग कलर से निकालते हैं ताकि आपको चारों अलग अलग कलर से दिखाई दे। A D root X one X two minus X one, छः माइनस तीन का square plus one minus four Y two minus Y one, one minus four का स्क्वायर। तो देखिए फिर से छः माइनस तीन होता है तीन, तीन का स्क्वायर होता है नौ, प्लस एक माइनस चार होता है माइनस तीन, माइनस तीन का स्क्वायर माइनस का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर नौ। तो देखिए नौ प्लस नौ ये आ गया है रूट अठारह। तो हमने देखा कि चारों भुजाओं की आपस में दूरी या चारों शीर्षों की आपस में दूरी या चारों भुजाओं की लंबाई, ये चारों बराबर आई हैं। इन्हें हम शीर्ष के बीच की दूरी भी कह सकते हैं और इन्हें हम भुजा भी कह सकते हैं इस चतुर्भुज की। तो अभी तक तो हमने ये देखा है कि इन चारों भुजाएं बराबर हैं, लेकिन चारों भुजाएं बराबर तो समांतर चतुर्भुज की हो, सॉरी सम चतुर्भुज की भी हो सकती हैं और वर्ग की भी। अब हमें देखना है कि क्या ये वर्ग है या नहीं। तो उसके लिए बेटा वर्ग में ये विकर्ण एक दूसरे के बराबर होते हैं। देखिए मैं अभी आपको बना के दिखाता हूँ। ये ए से लेकर सी तक यह वर्ग विकर्ण और बी से लेकर डी तक यह विकर्ण, ये दोनों विकर्ण जो हैं हमने बनाए, ये भी वर्ग में बराबर होते हैं। तो आइए अब हम दूरी सूत्र से ये दोनों दूरियां भी माप कर देखते हैं कि बराबर आई या नहीं आई। ठीक है, तो अभी हम देखते हैं विकर्ण। यहाँ मैं दूरी के साथ एसी के साथ विकर्ण भी लिख रहा हूँ ताकि आपको पता लगे कि ये चारों तो भुजाएं थी और ये विकर्ण है। विकर्ण एसी की दूरी, ये भी रूट दूरी सूत्र तो वही है। अब इस और इसके बीच की दूरी निकालनी है, दूरी सूत्र लगाएंगे x two minus x one का होल स्क्वायर, यानी नौ माइनस तीन का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये भी चार है ये भी चार है, तो चार माइनस चार का होल स्क्वायर। तो देखिए बच्चों रूट नौ में से तीन निकाला छः, छः का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस प्लस चार माइनस चार होता है ज़ीरो, ज़ीरो का स्क्वायर हो जाएगा ज़ीरो। छत्तीस में ज़ीरो प्लस किया छत्तीस, रूट छत्तीस और छत्तीस का रूट होता है छः। ठीक है बच्चों, इसी प्रकार अब हम निकालेंगे विकर्ण बीडी। विकर्ण बीडी किसके बराबर होगा? देखिए under root x two minus x one का स्क्वायर यानी छः माइनस छः का square plus Y two minus Y one का स्क्वायर, ये की है, जो कि है सात माइनस एक का स्क्वायर। देखिए रूट छः माइनस छः ज़ीरो, ज़ीरो का स्क्वायर हो जाएगा ज़ीरो, प्लस सात माइनस एक होता है छः, छः का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस। तो ज़ीरो में छत्तीस प्लस किया तो हमारे पास आ गया छत्तीस का रूट, और छत्तीस का रूट होता है छः। तो बच्चों अभी हमने क्या देखा, हमने देखा कि ए बी सी डी इस प्रकार से हैं कि A B, B C, C D और ए डी, ये चारों भुजाएं भी बराबर हैं और विकर्ण ए सी और बी डी भी बराबर हैं। तो चारों भुजाएं तथा विकर्ण बराबर हैं, इसलिए ए बी सी डी एक वर्ग है। तो बच्चों किसकी बात सही थी, किसने कहा था? चंपा ने कहा था कि क्या तुम नहीं सोचती ए बी सी डी एक वर्ग है। इसका मतलब चंपा की बात सही थी। ठीक है बच्चों, बच्चों प्रश्न मुश्किल नहीं था, बहुत सरल था। हमने सिर्फ चारों भुजाओं की लंबाई निकालनी थी दूरी सूत्र से और विकर्णों की लंबाई निकालनी थी दूरी सूत्र से, वो हमने निकाली और हमने देखा चारों भुजाएं आपस में बराबर हैं और विकर्ण आपस में बराबर हैं, और इससे ये पता लगा कि यह एक वर्ग है और चंपा ने कहा था यह एक वर्ग है, इसलिए चंपा की बात सही थी। तो आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझ आया होगा। देखिए मैंने कितने सारे कलर्स का प्रयोग किया है आपको अलग-अलग चीज़ें समझाने के लिए। तो आशा करता हूँ यह मेहनत आपको समझ आई होगी और इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं वीडियो को और बाकी प्रश्नों को भी समझ सकते हैं। धन्यवाद।